तो अज मैं अगला वीडियो लेकि हाजिर हूं फिवाशीरिस का और मेरे साफ से सीरिस का लास्ट वीडियो है और टॉपिक वोही मैं यह कोशिए करता हूं डूज़ अंड डॉंट्स दे दू आपको इसी भी टॉपिक के बारे में वेपर करक्स को समझ सकें अगर आपने सारे सिर्इस सेहिए है तो लास्ठ मे आपको पॉइंट को रिकेब करने में की पानी पिलाते रहना है आपने उस को लूज कपड़े पेनाने कपड़े कम पेनाने जब फीवर हो रहा है तो कम कपड़े पेनाने कम ओडन उड़ाना है बहुत ज्यादा ढखके नहीं रखना है जिससे और बच्चे को डिसकंफर्ट होता है अगर बहुत गर्मी लगेगी तो उसके फीवर उतारने के लिए अप ठासन पानी से नहीं करने हैं स्पॉंजींग पूरे श्रीर की करनें सिर्फ सिर्की पतियां नहीं करने लखे अपने ला शकते हैं घब तोड़ा एरी रखना है हवादार होना चाहिए बहुत नहीं होने cephalve और फीवर उतरने के बाद आप उसको नॉर्मल कबड़े पर देनी पड़ सकती है तो थरामेटर आपके पास होना चाहिए डिस्टल थरामेटर होना चाहिए कैसे टेपरेटर लेना टेपरेटर वीडियो मैंने समझा दिया है कर दैया मैटबॉलिग दि मांड बड़ जाती है मैटवालिक żaatा है दर्डें हो ओर हो थे हैं छाल्य के लिए इतना इन्टरस्टेड नहीं होता है तो टेना है इस तेना है ताकि उसको नेंगे बिच में इसे में कविछ बिच में ज्याइब नहीं है अगर फिवर उतने के बाद ही बच्चा थोड़ा सुस्थ है टॉक्सिक जैसा है तो फिर इमिजिटले अपने डॉक्टर से सलाव लिए ठीक है क्या गलतिया नहीं करनी है ओवर कलोथिंग नहीं करनी है बहुत ज्यादा ढगना नहीं है फीवर के टाइम पे नहलाना बंद नहीं करना है ठीक है दबाई प्रॉपर डॉज में द सब्सक्राइब को पता होना चाहिए ना कोड़ वोटर को नहीं उसकरना उससे ठंड लगती बच्चे को इरिटेट होता बच्चा और एस्पिरिन या निमसलाइड ऐसी दवाईयां नहीं उसकरनी है यह रिक्मेंडेड नहीं है फीवर उताने के लिए परसिटमोल और बहुत सारे पेशन आके बोलते एंटिवाटिक दे दी हमने फीवर के लिए थोड़ी थी वह वह तो बैक्टिरल इंफेक्शन के लिए थी कि कि के तो एंटिवाटिक वाला स्क्षिन भी देख लीजिएगा खाना कैसे खिलाना है बीमारी में क्या किलाना है वह सेक्षिन भी देख लीजिए तो एक एक सेक्षिन अगर आप देख लेंगे तो आपको सारी चाहिए तो मोटे मोटे डूस एंड बता दिये फेबरायल सीजर में क्या करना क्या नहीं करना वह पता होना चाहिए वह वह एक कॉमन प्रॉलम में चोटे बच्चे में हो जाती है तो फ्रेंट उसके बाद जैसे फिवर उतर गया आज का दिन निकल गया अगले दिन कम से कम जाके डॉक्टर को अपने मिल लीजिए उनको बताइए बच्चा दिखा क्या यह ना अगर दुआरा फिवर नहीं आया एक कि बारा आया बारा गंटे चौबिश गंटे तक फिवरी नहीं है त तो इतना आपने करना है यह डूज और से आज यह सीरीज खतम होती है उमीद करता हूं आपको काफी हेल्प मिलेगी फीवर एक कॉमन प्रॉलम है हर बच्चे के साथ होती है हर घर में होती है तो आपको यह नॉलेज होना जरूरी है सेपने अपने सुझेशन वेजएगा कमेंट्स वेजएगा जो रिक्वाइरमेंट है वीडियो कि किस तरह की सीरीज चाहिए आपको कैसे वीडियो चाहिए वह मुझे बताकर बिजईगा है नंदरे होता है पंदरावीस मिनटके यह चार पांच मिनटके होते हैं कुछ मैं सब्सक्राइब बनाता हूं तो different different audience के लिए मैं सूछता हूं कि हर किसी को एक अपने हिसाब से content मिलेगा तो उसको इंटरस रहेगा नौ ले रहे तो मैं नहीं करता हूं कि जो एक बार चैनल में आता है उसको content अच्छा लगता है तो सारे वीडियो दीरे-दीरे सुन ले अगर आपको कुछ कंटेंट चाहिए तो मैं उस पर भी सेक्षिन लग से बनाऊंगा मेरे लिस्ट में है लेकिन अभी स्टार्ट नहीं हुआ थैंक्यू फ्रेंड्स फिर मिलेंगे नेक्स सीरिस के साथ धन्यावाद